नमस्ते बच्चों, आज मैं आपको महीनों के नाम करवाऊंगी। बच्चों, क्या आप जानते हो कि एक साल में कितने महीने होते हैं? बताओ बच्चों। बच्चों, एक साल में बारह महीने होते हैं। पहला महीना है जनवरी। ज न व र को बड़ी ई, जनवरी। दूसरा महीना है फरवरी। फ र व र को बड़ी ई, फरवरी। तीसरा महीना है मार्च। म म को आ की मात्रा, च च के ऊपर र, मार्च। अगला महीना है अप्रैल। छोटा अ, प प के पैर में र, बड़ी ए की मात्रा ल, अप्रैल। पांचवा महीना है मई। म बड़ी ई, मई। छठवां महीना है जून। ज ज को बड़े ओ की मात्रा न, जून। अगला महीना है जुलाई। ज ज को छोटे ओ की मात्रा ल ल को आ की मात्रा बड़ी ई, जुलाई। अगला महीना है अगस्त। छोटा अ, ग, आधा स, त, अगस्त। अगला महीना है सितंबर। स स को छोटी ई की मात्रा त त ऊपर बिंदी, ब र, सितंबर। अगला महीना है अक्टूबर। अ आधा क, ट ट को बड़ी ऊ की मात्रा ब र, अक्टूबर। अगला महीना है नवंबर। न व व के ऊपर बिंदी, ब र, नवंबर। अगला महीना है दिसंबर। द द को छोटी ई की मात्रा स स ऊपर बिंदी, ब र, दिसंबर। बच्चों, अब हम इसे दोबारा से पढ़ेंगे ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। बच्चों, अब मैं आपको इससे संबंधित कुछ प्रश्न उत्तर करवाऊंगी। तो पहला प्रश्न है, अप्रैल के बाद कौन सा महीना आता है? तो इसका सही उत्तर है मई। हमारा दूसरा प्रश्न है कि हमारे देश में गणतंत्र दिवस किस महीने में मनाया जाता है? बताओ बच्चों, गणतंत्र दिवस हम किस महीने में मनाते हैं? हाँ जी, जनवरी।
इसका सही उत्तर है जनवरी। अगला प्रश्न है, साल का आखिरी महीना कौन सा है? इसका सही उत्तर है दिसंबर। दिसंबर जो है वर्ष के अंतिम महीना है। अगला प्रश्न है, अक्टूबर से पहले कौन सा महीना आता है? इसका सही उत्तर है सितंबर। अब जो आपको मैं प्रश्न पूछने जा रही हूँ उसका उत्तर आपने कमेंट में देना है। आपका जन्मदिन किस महीने में आता है? इस तरह की और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। धन्यवाद।